गाजा में इसरायल और हमास की हिंसक लड़ाई अब और खतरनाक होती जा रही है। अब तक अलग-अलग हमले करने वाले फिलिस्तिनी प्रतिरोध अब एक होकर इसरायली बलो पर हावी हैं। गाजा के हर कोने से हमास लड़ाके इसरायली फौज पर आग बरसा रहे हैं। इसरायली बलो के लिए गाजा में हर एक कदम पर मौत का साया मंडरा रहा है। दक्षडी गाजा के खान युनिस्स और रफा शहर जंगी मैदान के नए खाड़ा बने हुए हैं। यहां दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर जम कर वार पलट वार कर रहे हैं। खंडर हो चुके गाजा में अभी भी गोलियों की तरतड़ा हट मिसाइलों की गूंच और स्नाइपर्स के घात लगा कर सीधे सटीक हमलों की आवाज सुनाई पड़ रहे हैं। दरसल इसराइल के गाजा उपरेशन को विफल करने के लिए प्रतिरोत के लड़ाके खतरनाक से खतरनाक हथियारों का इस्तमाल कर रहे हैं। बज़य है कि गाजा अब बहुत बड़ी कबरगाह बन गया है जहां लड़ाक एगाट लगाकर इसराइल के सैनिकों का शिकार कर रहे हैं। इस कड़ी में एक बार फिर हमास लड़ाकों ने मिलकर किये जोरदार हमले में इसराइल को बहुत बड़ा जटका दिया है। अलकुट्स ब्रिगेड ने अपने हालिया हमले का एक फुटेज जारी किया है। इसमें देखा जा सकता है कि उसके लड़ाके अलकसम ब्रिगेड के साथ मिलकर जबरदस तरीके से इसराइली फौच पर हमला करते हैं। ब्रिगेड के जौइंट उप्रेशन में ये हमला दक्षिड गाजा के रफा शहर के पश्चिम में तेल अल सुल्तान पडोस में एक इसराइली टैंक पर किया गया। इस दौरान एक ही वार में इसराइल का बक्तर बंद टैंक जबरदस घमाके से आग का बुला बन गया। बारूद हथियार ले जाते हुए देखा जा सकता है। तूटी फूटी संकरे रस्ते से गुजरते हुए एक लड़ाके एक खाली खंडहर मकान में दाखिल होते हैं जहां वा पास में खड़े इसराइली टैंक को निशाना बनाते हैं। ऐसा दावा है कि इस हमले से इसराइ सकते हैं कि हम बटन दबाएंगे हाला कि आखिर में दोनों 60 बटन दबानने के लिए सहमत हो जाते हैं। पर नुकसान झेलना पड़ रहा है। लड़ाकों की ओर से अत्यादोनिक हतियारों के इस्तमाल ने इसराइल के सामने और कड़ी चुनौती पेश की है। माना जाता है कि हमास के इस नय पहत्रे को भापने में इसराइल से बड़ी चूक हो गई हैं। जिसका खाम्याजा उस से दहल रहे गाजा में अलकसम ब्रिगेड इसराइली बलो पर कहर बन कर बरसी है। एक बार फिर इसकी एक खौफनाक तस्वीर देखने मिली है। इसराइल के खान यूनिस शोहर में मचाय जमकर उत्पात से बढ़के लड़ाकों ने पूर्व के अलजाना इलाके में एक ब से सटीक और जोरदार वार किया जिसकी जद में आया टैंक बलास्ट से धूधू कर जलने लगा। गाजा और इसराइली बलो के बीच खड़ी अलकसम ब्रिगेड ने सिर्फ यही नहीं तहल का मचाया। समूह ने दावा किया कि लड़ाकों ने अपने हमलों की गून से इसर इसराइली कारवाई का मूतोड जवाब देते हुए तेल अवीव और उनके उपनगरों पर दो M90 रॉकेट से बंबारी की। ब्रिगेड ने अपने दावे की पुष्टी करते हुए एक वीडियो भी जारी किया। इसमें देखा जा सकता है कि M90 रॉकेटों का इसराइल पर दिखाया जाता है।